I mean यार ये ज्यादा हो रहा है। मैं ये दोगलापन समझ नहीं पा रहा हूँ कि दुनिया की हर एक आने वाली चीज मार्वल या डीसी से कॉपी ही होती है, और ये कोई पहली बार नहीं है, मैं काफी नजरअंदाज करता हूँ। मगर जब लोग बिना सुरताल कर, बिना दिमाग लगाए, बिना दूसरों को समझे अपना जजमेंट हक देते हैं कि ये कॉपी है, कितना फेक दिख रहा है, साउथ cinema की मास्टरपीस है, एक एक्सटेंट तक ठीक लगता है। लेकिन जब आप इसको रेपिटेटिव करने लगते हो तो बहुत ही ज्यादा एग्जॉशन फील होता है भाई। हर एक आर्ट वर्क कोई कॉपी नहीं होता और हर साउथ की मूवी कोई मास्टरपीस नहीं होती। उस डिलेमा से हमें बाहर निकलना पड़ेगा। अल्टीमेटली ये एक धंधा ही है और कोई किसी पे यहाँ पे एहसान नहीं कर रहा है। तुम्हें पिक्चर ही अच्छी लगे तो तारीफ करो दिल खोल के, लेकिन अगर बुरी लगे तो गांड फाड़ दो। लेकिन कम से कम ये जरूर कर सकते हो कि समझने की थोड़ा सा कोशिश करो कि दूसरा बंदा अपने काम से कहना क्या चाह रहा है। गुरु मैं मानता हूं Brahmastra सैचुरेटेड एनर्जी फोर्सेस को यूज करती है, पॉपिंग है जो कि रियलिस्टिक नहीं लगता, क्योंकि भाई असल जिंदगी इतनी हसीन नहीं होती। लेकिन ये भी तो सोच के देखो कि क्यों किया इन्होंने ऐसा, क्योंकि कुछ खास लफड़ा नहीं था, थोड़ा कलर्स के साथ ऊपर नीचे मामला करते तो फिर मामला फिट हो जाता। परंतु इसके बावजूद भी उन्होंने इसे ऐसा ही करने को क्यों चुना, क्योंकि ये एक सिंपल सी क्रिएटिव चॉइस थी। जस्ट लाइक केजीएफ का कलर स्कीम अपने ब्लैक्स पे काफी ज्यादा एम्फेसिस देता है, ठीक उसी तरह Brahmastra वाइब्रेंस पे काफी ज्यादा यूज करता है। And for more instance, Brahmastra movie में भाई आग को ही देख सकते हो, असल जिंदगी में आग ऐसे नहीं दिखती। यहाँ तक कि पीछे दियो में भी देखोगे तो नॉर्मल आग नहीं जल रही होती है, क्योंकि इसे ऐसा दिखाने का मतलब सिर्फ एक सिंपल सी आर्टिस्टिक चॉइस थी। एंड गुरु जी इसके ऊपर सबसे बड़ा लफड़ा चल रहा है कि भाई Brahmastra ने एमसीयू को कॉपी कर लिया, पता नहीं कहां से लोग सोचते हैं। एंड मैं आप सबको बताना चाहता हूं, और मैं अपने शब्दों के चयन के लिए माफी चाहता हूं, मगर इससे चूतिया स्टेटमेंट मैंने आज तक नहीं सुना। I mean ये, ये लोग कौन है, किस प्लेनेट से आए हैं, क्या इन्हें सच में cinema पसंद भी है कि नहीं? रेड कलर का मतलब सिर्फ स्कारलेट विच से जुड़ा हुआ होता है। अगर कोई ट्राइडेंट लेकर आ गया तो वो एक्वामैन से है, हरा रंग और धनुष के साथ तो वो ग्रीन एरो हो गया। और कुछ लोग तो भाई इसे इटर्नल्स का कॉपी कर रहे हैं। I mean यार मैं इसे जस्टिफाई करने के लिए बहुत सारे सबूत दे सकता हूं, लेकिन क्या फायदा। मैं लोगों से पूछना चाहता हूं जो लोग इसे Twitter पे ट्रेंड करा रहे हैं कि क्या पॉपकॉर्न पिक्चरों के अलावा कोई और माल देखते भी हो? उन्हें पता भी है कि भाई ये जो भाई सुपर हीरो फैंटेसी का पूरा इंस्पिरेशनल सोर्स कहां से आया है? माइथोलॉजी से। और फिर भी भाई माइथोलॉजी के सिंबलिज्म को मूवीज में प्रेजेंट करने का मतलब क्या होता है? उसका मतलब होता है कि वो मेटाफोर्स को दिखा रहे हैं, उसके मोटिव क्या है, थीम क्या है, जिसको एक्सप्लेन करते हुए मैंने वीडियो भी बनाई है केजीएफ के सिंबलिज्म को एक्सप्लेन करते हुए डिटेल में। एंड गुरु लोग don't get me wrong, मैं तुम्हें मजे लेने के लिए मना नहीं कर रहा हूं, मजे लो, पूरे दबा के मजे लो, क्योंकि भाई ये पॉप कल्चर की पूरी कम्युनिटी ही बकचोदी के बेसिस पे चलती है। किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता कि भाई डेडपूल को भाई कैसे मारा जा सकता है, मगर फिर भी अपन बात करते हैं ना। It's not possible कि भाई लुइस सुपरमैन के बच्चे को कंसीव कर सके, लेकिन फिर भी सोचते हैं ना अपन क्यों करते हैं ऐसा। करीब आओ बताते हैं टॉम शुलमन के शब्दों में कि हम इस कल्पनाओं की दुनिया में इसलिए नहीं खो जाते कि भाई वो अच्छा लगता है, हम इन कहानियों में इसलिए खो जाना चाहते हैं क्योंकि हम इंसान हैं और हम सब पैशन से भरे हैं। डॉक्टर, इंजीनियर, लॉ, बिजनेस, ये सारे नेक काम हैं जो जीवन बनाए रखने के लिए जरूरी हैं, लेकिन पोएट्री, ब्यूटी, रोमांस, प्यार, ये सारी चीजें हमें जिंदा रखती हैं। लोग 10-10 बजे तक भी भाई ऑफिस से आने के बाद भी रेडिट पे रिव्यूज क्यों दे रहे हैं? सुबह 4-4 बजे तक उठ के किसी आर्ट पीस को भाई क्यों इंतजार कर रहे हैं? अरे भाई संसाधन कम होने के बावजूद भी लोग अपने काम से छुट्टी लेकर अपने शहर से दूर पिक्चरें देखने जा रहे हैं, वो भी सिर्फ अपनी चाहत के लिए, क्योंकि यह चाहत उनका प्यार है, खुद के लिए प्यार है कि हाँ ये पता चलता है कि हाँ मैं अभी भी अंदर जिंदा हूँ और मैं खुद से प्यार करता हूँ और खुद को खुश रखना चाहता हूँ। और एट लास्ट इतनी परेशानियों के बाद भी मैं किसी के काम तो आ सका कि भले ही इस पूरे सिम्फनी में तुम सिर्फ एक ताली बजाने वाले ही क्यों ना हो, मगर तुम इस यूनिवर्स में बिना किसी स्वार्थ के कंट्रीब्यूट कर रहे हो। और अब डिसीजन तुम्हारे हाथ में है कि तुम इस ऑर्केस्ट्रा में अपना मनोरंजन निराशा के साथ बिताना चाहते हो या मजे के साथ। और यही एक रीजन है कि मैं परेशान नहीं होना चाहता। जिंदगी का कम परेशान की हुई है, और इसीलिए मैं एमसीयू को अब एमसीयू नहीं बोलता, क्योंकि भाई मैं टेंशन भी खुद नहीं लेना चाहता, और इसीलिए मैं इसे मॉमी सिनेमैटिक यूनिवर्स बुलाता हूँ। कम से कम चेहरे पे एक मुस्कुराहट तो आ जाती है। तुम भी ट्राई करके देखो, बकचोदी एग्जिस्ट, बस तुम्हें उसे ढूंढने की जरूरत है। और बस मैं तुम्हें यही बताना चाह रहा था कि भाई दूसरों को देखकर तुम मत इन्फ्लुएंस होना, क्योंकि भाई लोग अपनी ओपिनियंस कम देते हैं, बस एग्रीएबल लोग ज्यादा होते हैं। सोच के देखना। खैर तुम अपनी ओपिनियंस बताओ कि तुम इनकी आर्टिस्टिक चॉइस को कैसे देख रहे हो, ये अपनी इस आर्टिस्टिक चॉइस से अलग से क्या दिखाना या बताना चाह रहे हैं। अपनी ओपिनियंस मुझे कमेंट्स जरूर बताना। और तुम इस पूरे ये जो टॉक्सिसिटी वाला माहौल चला है तुम उसके बारे में क्या सोचते हो, कमेंट्स में अपनी ओपिनियंस मुझे जरूर देना। और इन्हीं सब बातों के साथ साथ अगर आप मेरे brahmastra trailer का भाई ये मेरा ओपिनियन जानना चाहते हैं तो आप मेरी ये वाली वीडियो को जरूर चेकआउट करना, तुम्हें सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और देखते रहिए PJ explained.